और इस स्क्रीम की दूसरे हिस्से में आपको दिखाई दे रहे हैं सारंग कुलकर्णी जी जो देश के युवा सरोध प्लेयर्ज हैं सरोध वादक हैं उसमें उनका नाम सशक नाम है और मजबूत नाम है और बड़ी परंपरा है उनकी सरोध की जो पिछले काफी सालों से चली है कि मैं आज इस मंच से आप से जुड़ चुका हूं सारंग आपने देखा होगा हम लोग एक जब से ये सीरीज शुरू हुई थी तो एक आदत सी बन गई कि कलाकार से सबसे पहले हम विनमर गुजारिश करते हैं कि वो भक्ती संगीत से कोई चीज करें कोई भजन सुनाए कोई भी भक्ती रचना सुनाएं तो आप से भी यही गुजारिश करूँगा कि पहले आप वो अपने सरोज से हमें सुनाईए और उसके बाद फिर हम बात्चीत का जो विदिवत सिलसिला होता है वो शुरू करते हैं बिलकुल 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 कर दो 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 कर कर दो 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 झाल झाल कि या बात है मुझे लगता है अब जो यह सिलसिला बात्चीत का शुरू होगा वह बहुत दिल्चस्प होगा और बहुत कुछ जानने समझने को मिलेगा सबसे पहले तो यही जानना चाहेंगे कि अब तबले से शुरुआत कि आपने और ठीक ठाक समय का तबला आपने बजाय अब उसके बाद मतलब तबला कहने को तो तबला भी इंस्ट्रूमेंट है सरोध भी इंस्ट्रूमेंट है लेकिन दौनों जो इंस्ट्रूमेंट के प्रकार है वो बिल्कुल अलग अलग है तो यह जो shift हुआ यह जो change हुआ यह कैसे हुआ इसके पीछे की कहानी क्या है तो सबसे पहले मैं कहना चाहूँगा कि हमारे घर में ही संगीत बहुत पहले से है तो मेरे जो दादा जी थे पंडित विनैकरा कुलकरनी जी तो वो और उनके बड़े भाई पंडित रगुनातरा कुलकरनी वो पंडित विश्णुदिगंबर पलुसकर जी के पहले कुछ अनुरा जो प्रसार और प्रचार का जो एक सिल्सिला है हिंदुस्तानी संगीत का वहां पे कियाalta, और मेरे पिता जी भी वहीं born and brought up थे और उनका एक ये था कि शुरुवत हो वो तबले से हो तो क्योंकि ताल का जो एक शिक्षा जो होती है वो कभी ऐसे कभी भी काम आ सकती है तो आप अगर आगे जाके कुछ ना भी करो या और और भी कुछ साज उठा लो या वोकल्स में चले जाओ तब भी ताल का जो न्यान होता है वो आपको वहीं पे भी काम आता है तो उसी सिलसिले से मैं मैंने तबला की शिक्षा शुरुवत की और मुझे याद दे कि मैं स्कूल में इसी लिए ही फेमिस था कि मैं अच्छा तबला बजाता हूँ और उस टाइम मुझे यादे कि उस तद जाकीर उसें सा तो मैं जाता था सुनने के लिए अएक्दम सामने बैठके सुनता था और उस टोंट गड़ाता कि बस मुझे ऐसा ही होना है मुझे कुछ बाकी कुछ नहीं करना मुझे तबले मी मेरा करियर करना है और बहुत सीरियस था में तबला को लेकर पर जैसे मैं बड़ा होते गया आराउंड सिक्स्त में वो शिफ्ट हुआ कि मेरे पिता जी पंडित राजन कुल करनी वो खुद सरोध बजाते हैं और उन्हें भी शुरुवात तबले सी की थी तो उनका भी जो शुरुवात था वो तबले से शुरुवात हुआ था तो वो कॉंसर्ट्स करते थे सरोध के और मैं जाता था सुनने के लिए पर उससे पहले मुझे ना इतना वो हिट नहीं हुआ था वो जो सास था क्योंकि मैचुरिटी नहीं थी शायद बोल सकते या वो यह नहीं था पर मैंने एक मुझे उनका ये प्रोग्राम भी यादे कि गरवारे कॉलेज करके पुना में बड़ जाया दे कि और उस टाइम जो मुझे अंदर कुछ जो हुआ तो उस मैंने डिसाइड करिया कि अभी मैंने सरोधी करना है तो उस टाइम से मैंने सरोध की शिक्षा चालू की मैंने पिता जी से और वो अभी तक चालू है आपको ये किस्सा पता है या नहीं मेरे कहाल से पता ही होगा सरोध का जो पूरे विश्व में बहुत बड़ा नाम है उस्ताद अमजद एखां साथ उनकी शुरुआत भी तबले से होई थी और उनके हाँ तो यह हुआ कि फाइनली जब उनके पिता को लगने लगा कि तबल से आ रहे हैं जिनके पिता जिनके दादा और मतलब अलुसकर साहब का नाम सुनके आप यह तो लगता है कि हाँ जो संसकार होंगे वह बहुत गंभीर संसकार होंगे तो बच्पन में कोई शरारत करने की छूट मिलती थी या बच्पन से मतलब था कि नहीं बिलकुल एक दम अच्छे बच्चों की तरह और बिल्कुल कोई नॉनसेंस तो कभी शरारत कर पाते थे कि नहीं कर पाते थे जवी ख और में बहुत ही अकडोमिक्स में बहुत अच्छा नहीं था, मैंします और मुझे शरारत करना ही अच्छा लगता था मैं बैक संस्थ जो कहते उस लड़कों म आप को वो क्लासेस चलते थे और विद्धारती आते थे सीखने के लिए संगीत तो जो वो गाते थे जो बंधिश जो गाते थे तो हमें लगता था कि वो एक गाना ही है तो मुझे आज भी बहुत सारी बंधिश और ये सब याद हो जाते क्योंकि मुझे लगता ही वो गाना है तो उस हिसाब से मेरा बचपन भी वैसे ही मैं बढ़ा हुआ और ऐसे कुछ नहीं था पर उस संगीत में ही बढ़ा होते गया और ऐसे बहुत डिस्सिप्लिन या ऐसे नहीं कहूंगा मैं खुद को पर उसमें ही अभी चल रहा है यह तो मुझे पता है कि आप अपने परिवार में दीसरी पीड़ी है और यह भी मुझे पता है कि आपने अपने पिदा जी से संगीत की तालीम लिए है लेकिन मैं यह जानना चाहता हूँ कि क्या आपको दादाजी से भी कुछ सीखने का सवभाग ये मिला आपको आपको उन्होंने भी सिखाया बच्पन में जब आप छोटे रहे हूँ अन्फॉर्चुनेटली क्या हुआ था कि जब मेरा जन्म हुआ नैंटी में तो उनको पैरलिसिस का आटैक आ चुका था मेरे दादाजी को तो मैं उनसे डाइरेक्टली कुछ नहीं सीख सकता पर उनके जो शागिर्ध है जो उनके पास जो सीखे हुए है उनसे मैंने बहुत चीजें उनके बारे में सुनी थे तो वो एक थे मेरे साथ थे और बहुत ही उनका एक प्रेजन्स बहुत एक जैसे प्यारे दादाजी जैसे होते हैं वैसे था पर उनको उनका बोलना भी चला गया था उस टाइंग तक पर जो मैंने सुना है मेरे पापाजी से मेरे बुआ से मेरे चाचा जी से तो वो उससे म आपके पिता राजन कुलकरणी जी देश के सम्मानेद सरोधवात्कों में से हैं, आप सोलो से लेके, संगत से लेके, तमाम बड़े काईपम उन्होंने किये हैं, अब मैं ये समझना चाहता हूँ कि पिता का ही गुरु होना या गुरु का ही पिता होना, इसको आप किस तरीकी किसे परिभाशिक करते हैं किस तरिके से इसकी definition आप देते हैं यह बहुत ही challenging question आपने पूछ लिया है क्योंकि यह मैं खुद भी ना बहुत सालों तक मैं इसको distinguish नहीं कर पाया कि क्या कहां पे वो पिताजी होते और कहां पे वो गुरू होते पर मेरे ख्याल से और मैं शायद बोल पाऊंगा कि वो जब से मैंने साज उठाया है सरोद का तो तब से वो मेरे गुरू जादा है आज तक अभी जैसे मैं अभी मैंने performances और ये मैंने चालू किया है तो तब से वो उनका फिर से पिताजी के रूप में मैं उनको देख पा रहा हूं पर जो एक बहुत बड़ रोल होता है गुरू का अपने लाइफ में कि अपने शागिर्द को बहुत स्ट्रीम लाइन एक एक ही पाथ पे रखना क्यूंकि हमारे टाइम में बहुत ही जब भी मैं घर पे र्याज करता था अभी भी करता हूं तो उनका कान पूरा मेरे रियाज पे रहता है और तुरंत वो कुछ करेक्शन्स और ये जो होता है वो तुरंत वो ही पे करते हैं और I feel कि I am the blessed one to have my father as my guru क्योंकि उनी के वज़े से मैं आज तक इतना focus रह चुका हूँ संगीत के बारे में और आगे भी रहूँगा उनी के guidance से और I think that he has kept me grounded all the time और वो सबसे जादा अच्छा चीज है कि जब भी कोई अच्छा प्रोग्राम होता है तो अब भी जो कुछ एक दो गलतिया होती है उसको लेकर वो कहते हैं यह नहीं होना चाहिए आगे जाके तो उससे भी क्या होता है कि मेरा भी एक responsibility बढ़ता है कि मैं और अच्छा करके दिखा हूँ और अच्छा हूँ मेरे रियाज में मैं क्या-क्या बदलाओ लाओं जो which will translate to the stage so this has always helped me and I am always thankful to my father for this यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं इस वीडियो के comment box में जाएं और अपनी राये रखें इसके अलावा रागगिरी को subscribe करें और bell notification जरूर प्रेस करें जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानि नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा आप वक्त हो तो तुरन देखें नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं हम आपको बता दें कि रागगिरी भारतिय शास्त्रिय संगीत के बारे में जागरूपता फैलाने का एक मंच है जो एक registered trust है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खास तोर पर ये मुहीम चला रहे हैं जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे